चुनाव में बाबा साब के खिलाप मोर्चा लगाने का काम यही कॉंगरेस पार्टी ने किया यही कॉंगरेस थी जिसने पांट दसक तक सासन करने के बाद भी बाबा साब को भारत रतना नहीं दिया और बाबा साब का हमेशा अपमान करने का काम किया मोदी जी ने हमारे सभी सांस्कृतिक मानविंडों को पुनर जिवीत करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है नरेंद्र मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है देश को समरूद किया है दस साल तक कॉंग्रेस की सरकार थी, सोनिया मनमोहन की सरकार थी, आए दिन पाकिस्तान से आलिया, मालिया, जमालिया आते थे, बम दमा के करते थे और चले जाते थे, कोई पूछने वाला नहीं थे बारत मता की, क्यों भई क्या होगा है भंदारा गोडिया वालों की आवाज को, मोधी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है, चार सो पार करनी है या नहीं करनी है, तो ऐसी आवाद नहीं चलेगी, दोनों हाथ उठाईए, उठाईए दोनों हाथ, विजय के संकल्प की मुठी बिचिये, और प्रचन्न वाद से बोलिए, बारत मता की, बारत मता की, मंच पर उपस्तित, महराश के लोग प्रियनेता, उपमुक्यमंत्री, और भारतिय जन्ता पार्टी के, केंद्रिय कमिटी के सदस्य, श्रिमान देवेंद्र फडन्विजी, मेरे मित्र, और राजसभा के सांसद, यही के धरति पूत्र, भाई प्रफूल पटेल जी, भाजपा के प्रभारी, डॉक्टर दिने सर्मा जी, और आज, जिनका जन्म दिन भी है, और जिनको जिताने के लिए मैं यहां आया हूँ, ऐसे हमारे लोग प्रिय प्रत्यासी, आगे आओ भाई सुनिल, सुनिल मेंडेजी के लिए जोरदार ताली बजाईए जरा, और आज, बंडारा गोंडिया की सभा में, आये हुए प्यारे भाईों, बेहनों, माताओं, और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों, आ आप सभी को नमस्कार। बनाकर सबको समेटने का काम किया। बाबा साहिब ने ही इस देश को पूरी संसार में सबसे ज़्यादा समावेसी, नियाए प्रियों और सब के साथ समान वहवार करने वाला संविधान देने का काम बाबा साहिब आमबेड करने किया। मैं वो बाबा साहिब अम्बेड करके चणों में प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाद करना चाहता हूँ मैं आज यहां आया हूँ बंडारा आया हूँ और बाबा साहब का जन्मदिन है बोले बगर रह नहीं सकता एक कॉंग्रेस पार्टी आज बाबा साहब का नाम लेकर बोट मांगने के लिए गर-गर घुमती है 1954 के उप्चुनाव में बाबा साहब के खिलाब मोर्चा लगाने का काम यही कॉंग्रेस पार्टी ने किया चाहे 1952 हो चाहे 54 हो AD चोटी का जोड लगाकर बाबा साहब को हराने का काम किया मतनाताओ को उस जमाने में एक रुपिया और नमक की पूडिया देकर गलत तरिकों से बाबा साहब को हराने का काम यही कॉंग्रेस ने किया और यही कॉंग्रेस थी जिसने पांट दसक तक सासन करने के बाद भी बाबा साहब को भारत रतन नहीं दिया और बाबा साहब का हमेशा अपमान करने का काम किया भारतिय जन्ता पार्टी ने बाबा साहब से जुड़े हुए पांचो तिर्थिस्तानों को सन्मानित करकर बाबा साहब को युगो युगो तक अमर करने का काम भारतिय जन्ता पार्टी ने किया और एक और यह कॉंग्रेस पार्टी बाबा साहब नहीं रहे बाद में भी जूट बोलकर उनके स्पिरिट को जमीन के नीचे तक डालने का काम करती है ये जूप फेलाते हैं कि भारतिय जन्ता पार्टी को 400 सिटे मिली तो भारतिय जन्ता पार्टी आरक्षन समाप्त कर देगी राहुल बाबा हमारे पास दो टम से पूर्ण बहुमत है हमारे बहुमत का उप्योग हमने कभी भी कभी भी आरक्षन को हटाने के लिए नहीं किया हमने बहुमत का उप्योग दारा 370 को हटाने के लिए जरूर किया हमने बहुमत का उप्योग हमने बहुमत का उप्योग त्रिपल तलाक को समाप्त करने के लिए जरूर किया राहूल बाबा लोगों को गलत फेमी मत फेलाओ आज मैं बंडारा गोंदिया वालों को केह कर जाता हूँ जब तक भारतिय जनता पार्टी रादनिती में है ना हम आरक्षन को हटाएंगे ना हटाने देंगे यह भारतिय जनता पार्टी के नेता नरेंडर मोदी की गैरेंटी है भाई और बेनो यह चुनाव है उसमें आप मेंडे जी के सामने जो कमल का निसान है उस पर बटन दबाएंगे तो वोट तो आप मेंडे जी को देंगे मगर मोदी जी तीसरी बार प्रदान मंत्री बन जाएंगे बंडारा गोंडिया में दिया हुआ आपका वोट सीधा नरेंदर मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने के काम आएगा भाई और बेनो एक दस साल के अंदर मोदी जी ने जितने भी हमारे वादे थे इस सारे वादों को पूरा करने का काम नरेंदर मोदी जी ने किया है मुझे बताओ भाई और बेनो एक कस्मीर जो है हमारा है या नहीं है जरा जोर से बोलो है या नहीं है एक खरगे साब केते है राजस्तान और महराष्ट वालों को कस्मीर से क्या लेना देना अरे खरगे जी आपको मालूम नहीं है बंडारा गोंडिया का एक एक विवा कस्मीर के लिए अपनी जान दे सकता है जान दे सकता है बाई और बेनो मुझे बताओ दारा 370 समाप्त करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी कस्मीर में तिरंगा फैरना चाहिए या नहीं फैरना चाहिए सत्तर सत्तर साल से एक कॉंग्रेस पार्टी धारा 370 को अनोरस बच्चे की तरह गोदी में खिलाती थी आपने मोदी जी को दूसरी बार पूर्ण बहुमत दिया 5 अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को समाप्त कर दिया भाई और बेनो 17 तारिक को राम नौमी है मुझे बताओ मुझे आप सभी लोग बताओ अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जरा जोड से बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था सालों तक एक कॉंग्रेस पार्टी राम मंदिर के मुद्दे को अटकाती रही लटकाती रही भटकाती रही नहीं बनने दिया मोदी जी ने एक पांच साल में ही कौट का फैसला भी लाया भूमी पुजन भी किया और बाइस जन्वरी को प्राण प्रतिष्टा भी कर दी और इस सत्रा तारिक को इस सत्रा तारिक को पांच सो साल के बाद राम लल्ला अपना बर्थडे अपने भव्य मंदीर में बतावाएंगे भाईयो मोदी जी ने नकेवल राम मंदिर बनाया बाबा विश्वनाथ का कोरिडॉर बनाया कासी विश्वनाथ का पुनरोधार किया बद्रीनाथ केदारनाथ का नूतन नगरी बनाया सोमनाथ का मंदिर सोने का बन रहा है और गुजरात में पावागड पर सक्ति पीटखो 400 साल के बाद पुनस्था पीट करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बैनो मोदी जी ने हमारे सभी सांस्कृतिक मानविंडो को पुनर जिवीत करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है नरेंद्र मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है देश को समरूद किया है दस साल तक कॉंग्रेस की सरकार थी, सोनिया मनमोहन की सरकार थी, आए दिन पाकिस्तान से आलिया, मालिया, जमालिया आते थे, बम दमा के करते थे और चले जाते थे, कोई पूछने वाला नहीं था मोदी जी आए, पुलवा मामो और रूरी में हमला किया, मगर ये पाकिस्तानी आतंकवादी भूल गए, एक कॉंग्रेस की सरकार नहीं है, भाजपा सरकार है और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी है भाई और बेनों, दस ही दिन में सर्जिकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करकर, पाकिस्तान के घर में घुशकर, आतंकवादियों का सफाया करने का काम, नरेंद्र मोदी थी हमारे विदर्ब को यहाँ पर भी नकसलवाद छू गया था, आज दस साल के अंदर महराश्ट, ओरिसा, हैद्राबाद, तेलंगाना, बिहार, जारकन, इतने राज्यों से नकसलवाद को समाप्त करने का काम, नरेंद्र मोदी जी ने किया है और मैं आपको कहने आया हूँ, भाई और बैनो, एक मोदी गैरेंटी है, मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंद्री बना दो, तीन साल में, छतीस गर से भी नकसलवाद को समाप्त करने का काम, यह भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेंगे अभी अभी राहूल बाबा गोसना पत्र गोसीत करकर कहते थे, हम गरीबों को गरीबी से बाहर निकालेंगे अब यह राहूल बाबा का कैसे भरोसा करो गई, वो तो कभी पढ़ते हैं नहीं, पूरानी बातेों की जानकारी लेते हैं नहीं, उनको मालूम नहीं है इस बार के संकल पत्र में आपने जो वादा किया है, वो आपकी दादी करकर गई है इंदी राजी ने कहा था हम गरीबी हटाएंगे, इंदी राजी गई, राजीव जी गए, सोन्या जी भी गई, और राहूल बाबा है अब तक गरीबी नहीं हटी मगर नरेंद्र मोदी जी ने दस साल में गरीबों के लिए धेर सारे काम किये हैं देश के पतीस करोड लोगों को गरीबी रेखा के बाहर निकालने का काम हमारे माननियप पंत प्रदान नरेंद्र मोदी जी ने किया है असी करोड लोगों को मुप्त राशन प्रती महा प्रती व्यक्ती पांच किलो राशन देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और तीसरी बार प्रदान मंत्री बना दो अगले पांच साल तक और राशन मिलने वाला है आज मोदी जी ने घोशना कर दी है 12 करोड से ज्यादा गरों में सौचाले सत्तर साल के बाद बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है चार करोड लोगों को गरीबों को घर देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और आज ही घोशना किया है कि तीन करोड और गरीबों को गर देने का काम ये नरेंद्र मूदी जी करेंगे दस करोड से ज्यादा लोगों को उजवला का गैस का सिलिंडर दिया है और अब माता हो बैनों खुशिया मनाना नल से जल आता है इसी तरह पाइप से गैस आपके घर में पहुचाने का काम अगले पांच साल में हुने वाला है और 14 करोड गरीबों को नल से जल देने का काम नरेंद्र मोदी जीने का है भाई और बैनों राहूल बाबा किसानों की बात करते हैं मैं आज उनको पूछने आया हूँ 2013-14 में किसान कल्यान कुछी भाग का बजेट कितना था सिर्फ 22,000 करोड राहूल गांदी जवाब दे इस बात का आपने सिर्फ 22,000 करोड का बजेट रखा था 2022-23 में नरेंद्र मोदी जीने इसको 1,25,000 करोड तक पहुचाने का काम नरेंद्र मोदी जीने के भाई और बैनों अभी अभी देवेंद्र जीने धान पर बोनस दिया है मगर मैं धान का अंकड़ा भी बताने आया हूँ एक बंडारा गोंदिया धान का ख्षेत्र है चीहतर लाख लाभारतियों को सिर्फ देश बर में ध्यान खरीते थे अब एक करोड बाईस लाख किसानों का धान खरीतने का काम एक भारतिये जनता पार्टी की सरकार करती और धान का 475 लाख मेट्रिक टन खरीदी होता था उसको दो गुना करकर 830 लाख मेट्रिक टन तक पहुचाने का काम एक भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने किया है और भाईयों और बेनों हमने इस देश के इस महतपुण हिस्से के लिए समरुद्धी मार्ग जो पहले नागपूर तक था उसको गौंधिया तक एक्स्टेंड करने का काम एक भारतिये जनता पार्टी ने किया है दोनों जिलों में पक्की सड़क बनाने का काम किया एक लाग घर इस चेत्र के अंदर बनाए साथ लाग आयुशमान भारत के कार्ड निकाले सब बस्तरों की बिस्तरों की क्षमता वाला नया अस्पताल बनाया दो लाग दस अजार माताओं को उज्वला का गैस का कनेक्शन दिया और दो लाग चालीस अजार लोगों को घर में जर्नल से जल पहुँचाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और आज यहाँ पर मैं आया हूँ तब सरत पवार जी को भी पुछना चाता हूँ सोनिया मन्मोन की सरकार का अफिस्सा थे आपने महराश को दस साल में क्या दिया था गोंधिया वालो मेरी बात ध्यान से सुना दस साल में कॉंग्रेस सरकार ने महराश को एक लाख इक्यानवे हजार करोड दिया था इसके सामने दस साल में नरेंद्र मोधी जी ने साथ लाख पंद्रा हजार करोड रुपया देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और 2,90,000 करोड सडक रेलवे और बुले ट्रेन और एरपोर्ट के लिए देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है अभी अभी मैं उद्धाव ठाकरे को देख रहा हूँ वो कह रहे हैं मेरी पार्टी तोड डाली भाजपावालों है सरत पवार जी भी कहते हैं मेरी पार्टी तोड डाली मैं आज पस्ता करने आए हूँ महराज की जनता के सामने हमने ना सीव से ना तोड़ी है ना एन सीपी तोड़ी उद्धव के पुत्र मोने सीवसेना तोड़ी और पवार साब के पुत्री मोने एनसीपी तोड़ी और आद देखिये साब यहां के ही नेता महराष्ट कॉंग्रेस के अध्यक्स्पने कॉंग्रेस का क्या हाल हुआ आधी सीवसेना और आधी NCP ने पूरी कॉंग्रेस को आधी करने का काम कर दिया अब मुझे बताओ बंडारावालो एक तीन आधी पार्टिया महराश का भला कर सकती है क्या जरा जोर से बोलो कर सकती है महराश का भला केवल और केवल भाजपास सीवसेना और NCP के साथ नरेंद्र मोदी जी कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता भाई और बेनो देश का चुनाव है मोदी जी ने समगर वीश्व के अंदर देश को आगे बढ़ाने का काम किया है अभी अभी G20 की मिटिंग हुई दुनिया भर के राश्ट्रद्यक्स महात्मा गांदी की समादी के सामने नत्मस्तक हुए और इतने खराब माहोल में भी दिल्ली डेकलेरेशन करा कर हमारे कुट नितिक विजय को नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया में इसका परचम भैलाने का काम किया है भाई और बेनो नरेंद्र मोदी जी ने कहा है ये दस साल मोदी जी का कॉंग्रेस ने बनाया हुआ गड़ा भरने में गया है अगले पांथ साल में महान भारत की रचना करने का काम अगले पांथ साल में शुरू होने वाला है और मोदी जी ने देश के सामने एक संकल्प रखा है कि 2047 में 2047 में हम महान भारत की रचना करेंगे भाई और बेनो हमने अभी अभी गोशना पत्र गोशित किया है हमारे संकल्पत्र में कहा है कि अब देश में पूरे देश में भाजपा सरकार आने के बाद मोदी जी के प्रदानमंत्री बनने के बाद पूरे देश में समाननागरिक सहिता UCC को लागू किया जाएगा हमने कहा है पूरे देश में विधानसभा और लोगसभा के इलेक्षन एक साथ किये जाएंगे बार-बार इलेक्षन नहीं किया जाएगा हर बुजोर्ग जो सत्तर साल से ज्यादा आयूका है उसका पांच लाग तक का सारा इलाज का खर्चा इरिस्पेक्टी ओप इंकम नरेंद्र मोधी सरकार उठाएगी नए तीन करोड गरीबों के घर बनाएंगे जुग्गी जोपडी को रहने वालों को प्रायोर्टी देंगे पाइप से गैस हर घर पहुचाने का कारेक्रम सुरू होगा और पी-म सुर्यगर से गरीब के घर की बिजली का बिल जीरो करने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सर करेंगे मुदी जी ने एक करोड लगपती दिदी बनाया है और हमने लक्स रखा है तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाईए तीन करोड लगपती दिदी बनाने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेंगे पेपर लिग के लिए कठोर कानून लाकर पारदर्सी नौकर की व्यावस्ता करेंगे इंफ्रास्ट्रक्ट्टर इन्वेश्मेंट मैनिफेक्टरिंग हाई वेल्यू सर्विसीज स्टार्ट अप टूरिजम और स्पोर्ट के छेत्र में लाखों मौके यूआओ के लिए बनाएंगे और दो हजार चतीस का दो हजार चतीस का ओलंपीक भारत में होगा वो भी हम स्जीट करेंगे भाईों और बैनों एक और राहुल बाबा है उनके नेत्रुत में परिवारवादी पार्टियों का गजोर है जो अपने बेटे बेटी बतीजे बतीजियों को प्रधान मंत्री मुख्य मंत्री बनाना चाहते है और दूसरी और घरीप के घर में पैदा हुआ नरेंद्र मोदी नाम का इव विक्ती जिसने तेईस साल से एक भी चुक्टी लिये बगर देश की सेवा करने का काम किया है एक और बारा लाग करोर के घपले घोटाले करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है और दूसरी और जिस पर तेईस साल से मुख्य मंत्री और प्रधान मंत्री रहने के बाहुजोद पांच पैसे का आरोप नलगा ऐसा प्रामानिक नरेंद्र मोदी है एक और देश की सुरक्सा को अपनी वॉट बेंक के लिए ताथ पर रखने वाला एक गमंद्या गठवंदन है और दूसरी और सेना के जवानों को वन रैंक वन पैंसन देकर आतंकवाद को समाप्त करने वाली नरेंद्र मोदी सरकार है आपको फैसला करना है मेंडे जी को दिया हुआ आपका वोट नरेंद्र मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाएगा मेंडे जी को दिया हुआ आपका वोट भारत को सुरक्सित बनाएगा मेंडे जी को दिया हुआ आपका कमल के निसान पर वोट भारत के अर्थ तंत्र को दुनिया में तीसरे नंबर का अर्थ तंत्र बनाएगा भाई और बैनों मैं अपील करने आया हूँ आप सभी को हमारे आगया यह मेंडे जी हमारे नेता मेंडे जी को यहीं का आपका ही नेता है इसको प्रचंड बहुमत से अरे सुना है नहीं पढ़ता भाई जोर से बलो दबाएंगे 400 पार कराएंगे मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाएंगे मेंडे जी को जिताएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाएंगे उठाएंगे दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी पिंचे और बोलिये जै स्री राम जै जै स्री राम बारत मता की बारत मता की वंदे वंदे जै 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 सिवाजी जै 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 भवानी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाज़़ झाल झाल